हेलो डिय स्टूडंस गूड बॉर्णिक आइम दियो रिल केची टीचर सु स्टूडंस आजका अमारा सब्जेक्ट है ईवियस और ईवियस में स्टूडंस इसके पहले हमने कुन सा टोपिक सिखा था लैंड ट्रांस्पोर्ट राइट लैंड ट्रांस्पोर्ट मतलब क्या होता है जो भी विहिकल लैंड पे जलते है उसे हम कहते है लैंड ट्रांस्पोर्ट और स्टूडंस आज और एक नहीं है टोपिकम सिखेंगे सो आपको अपनी शंशाय की बूग निकालनी है आचने है एड ऐपन यँद बूग पेस बूग नबर 1-22 आपको यह वाला पेस निकालना है और इसमें है वोर्टर तो चलो हम देखते हैं तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है water transport तो अभी हम देखते हैं students की water transport किसे कहते हैं some vehicles help us to travel by water these vehicles are called water transport मतलब कि students कोई कोई ऐसे vehicles होते हैं जो water पे चलते हैं और वो हमें एक जगा से दूसरी जगा लेजाने में help करते हैं उसे हम कहते हैं water transport तो चलो हम देखते हैं कि कौन-कौन से वीकर्स है तो देखो first यहाँ पे है ship ओके और students यह जो ship है वो कहाँ पे चलती है water pair तो यह water transport है यह ship में हम कहीं भी जा सकते हैं by water और कोई-कोई सामान भी होता है जो हम ले जा सकते हैं एक जगा से दूसरी जगा ओके चलो तो आव अब हम next देखेंगे तो next है यहाँ पे boat तो students हम boat में बेजा सकते हैं राइट by water तो इसको भी हम कहेंगे water transport in short जो भी वीकर्स वोटर में चलते हैं उससे कहेंगे हम water transport चलो now आपके book यह open यह अभी आपको इसके बाजुवाला पे इस मतलब की 123 निकाला है और इसमें है students air transport तो students आप हमने देखा land transport फिर water transport अभी आया air transport ओके तो चलो देखते हैं की air transport किसे कहते हैं some vehicles help us to travel by air these vehicles are for air transport मतलब कि water transport में लुख किया था कि पाणी में चलने वाला राइट और यह air मतलब कि कूडिने वाला जोड़ होता है उससे हम कहेंगे air transport तो चलो देखते हैं तो देखो फॉस्ट यहां पे है एरोप्लेन तो यह जो एरोप्लेन है वो कहीं भी जाता है तो उड़के जाता है राइट कभी तेर के या एसे कभी गया थे नो यह तो उड़के जाता है एर में तो इससे हम कहेंगे air transport ना उसके बाद वाला हम देखते हैं कि उसके पाद क्या आता है तो देखो उसके बाद है students रोकेट तो रोकेट भी होता है वो भी एर पे ही होता है मतलब हवा में उड़ता है राइट तो इसे भी हम कहेंगे air transport ना स्टुडंस लास्ट वाट हम देखेंगे तो देखो ये कुल सा picture है students यास helicopter very good तो ये जो helicopter है वो भी air transport है वो भी हवा में ही उड़ता है उसमें हम कोई भी सामान या तो हम भी एक जगा से दूसरी जगा जा सकते हैं तो students आपको ये वीडियो बार बार देखना है और सब कुछ अच्छे से लग कर लेना है ओके थेंक् आपको ये ले उगा जया है